हालो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोन तथा वैसनमुक्ति तग्य हूँ महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ हुआ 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 हु का आनाती भेंग कर डर का इसको लते पैनिक अटेक तो पैनिक अटेक जो है वो मानसीक बिमारी में आ सकते हैं को इसको मानसीक बिमारी उसमें पैनिक अटेक आ रहे हैं और मानसीक बिमारी के अलावा भी यह जो फोबियाज है अलग अलग सोशल फोबिया जो है मतलब सामाजिक स्थिति में जाने का डर या स्पेसिफिक कुछ तो भी फोबिया देखा दे घटना एका दे प्रसंग जो है उसका डर या पोस्ट ट्रामा हो गया वहां से डर तो ऐसे अलग-अलग जो बिमारियां उसमें भी पैनिक अटक आता है मतलब एक जो है वो वान्सिक बिमारी में आता है और दूसरा पैनिक डिसार्ड्र जो है जिसमें स्पेसिफिक फोबिया रोलक ऑन पोस्ट गुस्सा सहन नहीं कर सकते, मतलब गुस्सा उनको जल्दी आ जाता है, कोई चीज छोटी मूटी रहन उसको गुस्सा आ जाता है, तो उनको पैनिक आटक आते रहते हैं, ज्यादा आने का संभव है, ऐसा नहीं कि आता ही है करके, दूसरा जो कारण है कि जीवन के पैनिक आटक के साइकोलोजी के बारे में, तीसरा है कि खुद के उपर बहुत बड़ी एक खादी जिम्मेदारी आ जाना, जिसमें व्यक्ति को लगता है कि मैं जिम्मेदारी सहन नहीं कर सकूंगा, तो एक साइकोलोजी उसकी हो सकती है, पैनिक आटक आने की, फिर नेक्स् गुस्से वाले रहना, माबाप ने बहुत बच्चे के दिमाग में डर बिठाना उनके बारे में, बहुत गुस्से वाले रहना, माबाप के सामने बच्चा एक्स्प्रेस नहीं होता, खुला बात नहीं कर सकता, खुला काम नहीं कर सकता, ऐसे लगता है कि माबाप के सामने कि इसका डाइगनोसिस कैसा करना मतलब पैनिक अटेक जब आता है तो डर शुरू होता है और कुछ सेकंड के अंदर इतना बढ़ जाता है हो कि दस मिनिट के अंदर पूरा उसका मतलब जाइः फील ब्लोण डेल बढ़ और इसका व्यारनुन पुरां का फूरा दिखा जाता है एक दमद्ध मितना साल जादा हो जादा की कंड्रोल के भाँल या इतना जाद हो जादा है there चुरू होने के बाद में है तो इसमां देरा लक्षे रह में से चार लक्षे है तुम बोल सकते कि इसको पैनिक अटक आया हुआ है और लक्षे मतले मामूल ही नहीं बहुत जादा कि जिसको पास सहन नहीं कर सकता है तो उसमें पहला है कि छाती में धड़कन सीने में धड़कन होना और ऐसा लगना कि जो दिल की धड़कन है दिल ऐसा बाहर निकल रहा है शयुद देख देख करना चाती में धड़कन हो रहा है दिल ऐसा बाहर निकल रहा है इतना इतना ज्यादा डर न बहुत ज्यादा है एक रहा directors को लगा हुआ ऐसा दिकता है फिर वो छोड़ी-छोड़ी सांस लेता है ऐसा लगता है कि सांस उसको पूरी नहीं मिल रही है उसको बार-बार ऐसी छोड़ी-छोड़ी सांस लेनी पड़ रही है सांस कम पड़ रही है ऐसा लगता है उसको कुछ सभी घडबड लगती है पेड में गोला आगया ऐसा लगता है आठवा चक्कर आना चक्कर लगता कि पूरा घुम रहा है या खुद का बैलन्स जा रहा है खुद गिर जाओंगा ऐसा या स्तीर ने रहना या आखों के सामने अंधेर आ जाना नौवा जो है वह एकदम ऐ जगा लगना ऐसा लगना कि अपन एक दम नहीं जगाए हुए और यह आपन नहीं वेक्ति कुछ तभी हो गए गया और नहीं जगा आगए कि जगा को नहीं पहचानना दस्वा जो है वह है कि अपने खुद के ऊपर का कंट्रोल निकल जाएंगा ऐसा लगना या मैं पागर ह है वह हाथ ऐसा लगता कि हाथ पेर सुन हो जाना हाथ पेर में चिटी आंजाना नम नेस जिसको बोलते हैं एक सको कोई सेंसेशन नहीं लगना और तेरा वाए कि बहुत जादा ठंड लगना जा बहुत जादा गर्मी लगना वाँसे जो तेरा लक्षन मेंने बताए तो ये इतना की पूरे लक्षन आ रहे हैं अब लोग पुछते की पैनिक एक तो आगया मालूम है और उसका इलाज क्या है उसका हिलाज यह है कि कुछ अब उस सेशन जो तकलिब है तो वह हर्दम किसे में रखना ऐसा कुछ एटाइक आ तो लेना और एटाइक नहीं है करके करता हूं उसके सेशन लेता हूं अलग-अलग और रिलाक्स होके वह एटाइक का तिवरत आजाए वह कम करना तो रिलाक्सेशन टेकनिक सीखना पड़ेंगा सेल्फ हिप्नोसिस सीखना पड़ेंगा उसके अलग सेशन होते हैं आपको ऐसा कुछ लगा तो कभी भी हमको संपर् वीडियोस इपनोहरिवी के बारे में वह भी आप देख सकते हैं और सेल्फ हिप्नोसिस करके वह एक टाल सकते हैं यह एक आगया तो उसमें से चुटकारा पा सकते हैं हमारा जो उद्धिश्ट है वह ऐसा है कि सबके लिए मानसिक स्वास्तिया और वैसल नुक्त भारत आप आप मेंसे ऐसे कुछ लोग होंगे जिनके बहुत सारे दोस्त होंगे जिनको ऐसा एक आता है तो उनको जरूर वीडियो शेयर करो उनको इसका फायदा होंगा और हमारा जो मिशन उसमें आपका हाथ लग जाएगा आपको अच्छा लगा तो जरूर ये वीडियो लाइक करो क्यों पर भी क्लिक करो ताकि मेरे जो वीडियो में हर्दम डालता हूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको आ जाएगा और आप वीडियो देख सकेंगे सो थैंक यू वेरी मच बाई लगी करो आपको आस जाएगा रंगा बुक करो आपको आएगा आपको जहागा ठापको आपको यू वेरी में हरे जड़ा एक करो आपको आपको आपको.